लाला को माखन भावेरे लाला को मिशरी भावेरे आज के बाद अगर अब तक बटर का भोग लगाते हों तो आज ब्रुन्दावन में संकल पकर के जाना की ठाकुर जी अब तक अगर बटर खिलाया हो तो छमा कर देना हमें नहीं पता था क्योंकि आप बटर नहीं खाते हो अगर आज तक बटर का भोग लगाया हो तो छमा मांग लेना क्योंकि लाला को माखन भावेरे लाला को मिशरी भावेरे लाला को माखन भावे रे, लाला को मिश्री भावे रे बोलिया माखन चोरे भदवाने की बड़े आनंद में ये माताएं बहने बैठी हैं इनसे ज़्याद है बजारों में कौन घूनता होगा इनसे ज़्याद है कौन जानता होगा की बजारों में आज कल नए नए फूड क्या आ रहे फास्ट फूड भी भोग मत लगा ना ठाकुर को तुम खाओ तुमारी मर्जी लेकिन हमारे गोविंद को मत खिला न हाँ कभी पता चले की दूद में कैलोग डालने से कैलोरीज मिलती हैं ताक आती तो कहीं गोविंद के आगी भी रख दो नहीं भैया क्योंकि लाला को माखन भावेरे कानहा को मिश्री भावेरे लाला को माखन भावेरे कानहा को मिश्री भावेरे लाला को माखन भावेरे लाला को मिश्री भावेरे सीरो धरावू श्रीखंड धरावू सुतर फेनी साई गोपियां कितने सुन्दर सुन्दर भोग लगा रही है श्रीखंड का भोग लगा रही है फेनी का भोग लगा रही है गेवर का भोग लगा रही है मठरी का भोग लगा रही है लेकिन फिर भी लाला भोग नहीं लगा रहे क्यों उपर ता जागी धाराऊ उपर ता जागी धाराऊ पर माखन जेवा नई पर माखन जेवा नई लाने माखन भावे रे कनहने मिश्री भावे रे उपर ता जो घी धराऊ पर माखन जेवा नई सब कुछ रखा लेकिन माखन नई और ताजा घी वो तो सुद्ध भारतिये देशी गोमाता के दूद से बने हुए घी को रख रही है हम सब तो डेरी के घी को रखते होंगे जर्सी गाये के दूद से घी निकाला उसको रख देते होंगे बैस का दूद आ रहा है उससे घी बनाया उसको रख देते होंगे गोपी तो फिर भी भारती ये सुद्ध देशी गया के घी को रख रही है लेकिन फिर भी भोग नहीं लगा रहे क्योंकि हो उपरता जांगी धराऊ परमाखनी जेवा नहीं लालाने माखन भावे रे कानहने मिश्री भावे रे ब्रणावन प्रेम की पवित्र पाठ शाला है ब्रणावन ऐसी पाठ साला है जहां पर गोबिन से प्रेम करने का पाठ पड़ाया जाता है आज मानो आनन्दी भाई हम सब को बता रही है कि लाला को क्या क्या अच्छा लगता है भावसे जाती जाती ना में बाधरा मुन्दूद साकरने थै जाती जाती ना में बाधरा मुन्दूद साकरने थै चपन भोग सामगरी धरूपर दे माखन जेवा नई माखनी जेवा नई लालाने माखन भावे रे कानहने मिश्री भावे रे लालाने माखन भावे रे कानहने मिश्री भावे रे जरानने में धूमिये पर्टा यूम माखन भावे रेल हुआ रेममिये एक कोपी ने माखंधर और हाथ जोड़े खड़ी छपन भोग सज गए गोविंद के आगे लेकिन ठाकुर्जी भोग नहीं आरोग रहे ठाकुर्जी आरोगी नहीं रहे भोग लगाई नहीं 56 वेंजन लखे हैं 56 भोग सज रहे हैं नाना प्रकार की वेंजन सजा दी भोग में लेकिन ठाकुर्जी क्यों नहीं नहीं हारे रहे एक गोपी ने का तुरे एक कमी कर दी सब कुछ रखा लेकिन माखं नहीं रखा माखं नहीं रखा तो गोपी ने का तू लेके आ क्या तुझे लगता है माखन रखते ही ठाकुर जी भोग लगाएंगे अरी बावरी तु भोग लगाने की बात करती है ये माखन के इतने रसियां है तु माखन रखकर तो देख फिर दे गोविंद क्या करेंगे एक कुपी ने माखन धरायो हाथ जोड़े के खड़ी दिनानात रिजाता रे स्री ठाकुर जी माखन को देखके इतने प्रसन हो गए कि क्या बता हूँ ओ दिनानात रिजाता रे ओ नाचे ताता थई लालाने माखन भावेरे तनहने मिश्री भावेरे लालाने माखन भावेरे तनहने मिश्री भावेरे लगता है चाय ज़्याद है पीते हो चाय कम पिया करो ये चाय काई असर है जो आनंद नहीं आ रहा आपको हम भी पीते हैं लेकिन एक सीमा में पीते हैं दीनानात रीज गए माखन को देखके गुविंद नाच ले लगए और आप ऐसे बैठे अरे एसे केसे बात बनेगे गोविन्द नाज रहें और भक्त प्रेमी ऐसे वेटे रहे जाएं। बात नहीं बनती साब। दोनों कुझा उठा के बोलो। लालाने माखन भावे रे कानहने मिश्री भावे रे लालाने माखन भावे रे कानहने मिश्री भावे रे लालाने माखन भावे रे कानहने मिश्री भावे रे मोर्वगुडवन सीवा रे की मैं निवेदन कर दूँ आज आनंदी वाई आपको अपने ठाकुर के लाडचा बता रही हैं कल के प्रसंग में आनंदी वाई अपने ठाकुर जी का ब्याहा रचाएंगे और ब्याहा में आप सब सखियां आप सब गौलबाल पधारेंगे पधार होगे की नहीं पधार होगे लेकिन आनंदी वाई उनी को प्रवेश देती हैं जो लाला के लाडचाव से सेवा करें कल लाला का ब्याहा होगा यहां पर कल दोनों जुगल जोड़ी का विभाव उच्छ सब मनाएंगे हम सब श्री आनंद वल्लब लाल का तो उसके लिए अभी से लाला को क्या अच्छा लगता है लाली को क्या अच्छा लगता है जान लो और अभी से उच्छ सब की तैयारी में उच्छ साहित हो जाओ दोनों बुजा उठाके यहो जाती जाती ना मेवा धरावू दूद साकरने थाई है जाती जाती नामे वातराओं तुझे शकरने थाई ओ छपन भोग सामगरी धरू मैं पर माखनी जेवा नहीं लालाने माखने भावेरे कईए कईए मिसरे भावे रहे दिनाना तरी जाता रहे दिनाना तरी जाता रहे जय हो जय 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 हो जय हुआ है एकोपी ने माखंधरी ने हात जोड़े अभी एकोपी ने माखंधरी ने हात जोड़े अभी ओ दिना नात रिजाता रे ओ नाचेता का थाई लालाने माखंधरी ने मिश्री भावेरे लालाने माखंधरी ने मिश्री भावेरे लालाने माकन भावे रे, कानाने मिस्री भावे रे हो मातन भावे मिस्री भावे रे, कानाने मिस्री भावे दोनों हाथ उठाके हम से वाप दोनों को दोनो दोनों इस के ऊड़ियर만otzdem करके हमने कि उपने की वतनती को udah आल रानी वाकर महें डालतनी अविश् de का आलते हेेस् ऐन कियारी Southeast manufacturers का आलते हम थान ईसमाने का रहे ऐसे आउमे मोडं़ेश स्कुएा आलती हो एक बार बोलो आप दोनों हातों ठाके जोर से बोलो इसलिए आज के बाद बटर का प्रयोग नहीं होगा ठाकुर की सेवा में संकल्प लेते हो के नहीं रेडी मेड बस तू कुछ भोग नहीं लगाएंगे ठाकुर को जैसे भी बन पड़े जाद नहीं चाहे थोड़ा ही बने लेकिन अपने हाथ से बना के ठाकुर को भोग लगाएंगे और जब अपने हाथ से बना के ठाकुर को भोग लगाओगे न आपके भोजन बनाने की क्रियावी भक्ती बन जाएगी और जब आप भाव में डूब के ठाकुर के लिए कुछ बनाओगे तो ठाकुर भी ऐसे ललाईत हो जाएगे जैसे हमारे नवनीत प्रिये कड़ी में पकोड़ी को देखके ललाईत हो गए थे हाँ बुकारो लालाने माखन भावेरे कानाने मिश्री भावेरे लालाने माखन भावेरे कानाने मिश्री भावेरे बसे एक वार और गाव लालाने माखन भावेरे जो लोग बैठे हैं वो भी दोनों हाँ उठाके बोलो लालाने माखन भावेरे कानाने मिश्री भावेरे जय जय स्री राधे बस गोविंद से हम प्रेम करना सीख जाएं आओ आज के सत्र को विराम दें उससे पहले गोविंद से यही मांग लें बहुत सुंदर प्रार्थना है आप सब को कारो गोविंद से कहो कल के सत्र में स्री आनंद इबाई जी के लाडले ठाकुर स्री आनंद बल्लब जी के उस रसीले प्याहवले महुचसव में हम सब आनंद लेंगे ठाकुर जी का कल विभार चाहेंगे भाव से पूरी तयारी के साथ आना पूरे आनंद के साथ आना बराती भी पूरे मजबूत बन कर आना खूब आनंद लेना है और किशोरी जी के पक्षवाले भी सब आनंद से जूमना उसके बाद जैसा भाव बनेगा श्री ठाकुर जी को चरित्र सुनाने का हम सब प्रयास करेंगे उनीकी करपा से